तैं तो मैरी किषएफियर्मेट उनका कितना कर्च वाले लूगक देखिए किया चाल होता है इतना स्मार्ड होता है है चलाने हाता सब्सक्राइब का डल वास्तराव लोग्डौन के वाजद से मेरा मतलब बिजनेस खतम हो गया जिस कारण से हमको मेरा मेंटेनेस करना मुस्किल हो रहा था तो वही तो अस्सालाम अलेकुम दोस्तों आप लोग कैसे हैं उमीद करते हैं अच्छे होंगे आज का वीडियो जो है मैं इंडिया से सौदिया अर्पिया कैसे आया कितना खर्च लगा और यहां आने के बाद कितना परिस्वानी हुआ यहां इंडिया में कितना परिस्वानी हुआ कितना रुपिया लगा और कैसे कैसे यहां तक आया इसी वीडियो में आज आप लोग सब बने रहें आपको सारा A to Z बताया जाएगा सुरू से लेकर आखिर तक दोस्तों मेरे पहले की जिन्दगी मैं एक छोटा मुटा मुझलब कारवारी था जो लॉक्ड़ॉन की वज़ा से मेरा मतलब बिजनेस खत्म हो गया तो दोस्तों लॉड़ॉन के बाद से मेरे जिन्दगी में एक फिर से संगर्स की जिन्दगी शुरू हुए और मैं डटा रहा कभी इधर कभी उदर कभी ये कभी वो उसी दोरान बहुत सारा कर्ज हो गया था मेरे सर पर कि फिर मैंने उसी दोरान सोचा कि क्यों ना बाहर जाए गल्प कंट्री जाए जहां से क्योंकि देखो खर्च तो मेरा उतना ही था ना हमदनी नहीं था हमदनी नहीं खर्च उतना ही है जिस कारण से हमको मेरा मेंटेनेंस करना मुस्किल हो रहा था तो वहीं सोचकर हम निकले हैं को चलते हैं यूटूब में बहुत सारा जानकारी हांसिल किया और भी जान पेचान के लोगों से जानकारी हांसिल किया तो distinguished borrowed मैं कोई काम नहीं जानता था कि बाहते चलाने आते था कि तो कुछ दिन गुजरा पिर कुछ दिन गुजरा करते एक दिन उचानक से मैं इरादा किया कि चलो ऑफिस ढूड़ते हैं ऑफिस का एक दोस्त के जरिये से पता चला मेरा दोस्त है तो मुझे ऑफिस के बारे में जानकारी नहीं था दम बंदब फ्रेसर तो फिर पता करते करते ऑफिस जब पहुंचा इस तरह से फसा लिया जाया मैं जा रहा था किसी और उपिस हमें उसी दौरान और एक आफिस वाले का कांटक्त मिला उनसे मैंने बात किया कि मुझे बाहर जाना है बाहर जाने के लिए कि क्या प्रोसेस है क्या करना पड़ेगा पास्पोर्ट और अलेड़ी मेरा बना हुआ था तो सब कुछ पास्पोर्ट भी लेकर गए थे और फोटो रिज्यूम बगएरा सब जब मैं गया वहाँ पर दो को जा रहा था उनसे में बात हुआ धूं आप और पहूंचा कि कि वहां पूंचने के वहां बातुर्ट करने गाया भात चीत करने घए तो उन्हों ने बोला कि भाई ग्जा 멱 Nacional का जोबेर है कि आप कर णा चाहेंगे तो मैंने कहा ठीक है कि आप बताएं इंट्रिव्यु कब है किया-क्या रिक्वाइरमेंट हैं उनका कितना खर्च लगेगा यह भी बताई हैं तो लोग वोलें इंग्लीज कि आना चाहिए लांगविज कौन सा आना चाहिए तो बुलें ने इंग्ली सक्षिक्ष न फटाक से मेरा पास्पोर्ट लेकर जमा कर दिया पास्पोर्ट फोटो में सब लेकर गया था जमा कर दिया बोलेगी 17 या 18 आक्टूबर को कि याद नहीं है 17 या 18 था अक्टूबर को ही वहां से आप है आप आईए आई इंटरिव्य हैं वो क्रीन इन बोल्के क्कमह débए नभीन करें कौलकाता वह रिज़ी नहंतुस को हिं तो इसके लिए ताय फिर हम रिटन चले गए है निष्म地 में आठी वाह सुबह्त 9 बैंभ बुलाइग गया था सब से पहले मैं ही पहुंच गया फिर वहां से मेरे चार दोस्तों की मुलाकात हुई उधरी पे ही दोस्त बने थे चार एक भाई एक भाई का नाम था यासिर जो कॉलकता से ही थे एक भाई का नाम था सैनवाज वो आशन सुल के रहने वाले थे आ एक भाई का नाम था निजामद्दिन खान ये चार बंदे हम लोग है वहीं इंट्रीविए से पहले मिले थे और इस काम में के लिए पिर हम लोग जब इंट्रीविए जो लेने वाले थे वो ऑभी तक आया नहीं थे तो तकरीबने ग्यारा से बाराव बज़ गया था हम लो तक बैठे रहे बैट करते रहे अब बहुत सारे लोग आये थे यह चार जो बन्दा था एकी बैच का एकी साथ इंटेवनें अंदर गया है है तब तक ये तीन घंटा हम लोग आपस करते हान सब्सक्राइस बहुत करते रहे है इतना हृत इतना मिले इकेर benगा यह करेंगे जो इंट्धि लेने लेशा है हिनी में लिए और मेरा इंगली थोड़ा कम जोगर है तो मेरे लिए गटलग इसाब निकाल ले तो हिंदी में जब इंट्रिवी कर दों Me कि नुगा है इंट्रीव में बोला गया था कि यहां सौधिय अरब में 100 के स्पीड में चलता है गारी बहुत सारा मामला बताया गया था कि इंट्रिवी में सिंपल सवाल होता है सारा कुछ आप से पूछेंगे एक्सप्रियेंस आपका जो भी रिज्यूम अब देंगे ना वो बायो डाटा देने के बाद वो देखेंगे आज इनको लेकर जाना ही रहता है बंदे लोग को तो ज्यादा कुछ ने पूछता है दो बंदों ने बोला कि फैमिली प्रावलम बहन का यह मतलब बहुत सारा मजबूरी जो बताना पड़ता है लाजिमी है अगर दोस्तों आप लोगों में से कोई अगर आ रहा है यह इंट्रिव्यू है तो यह पॉइंट आपको रखना पड़ेगा घर का मजबूरी से जा र मेना बाद फिर रोना गाना चालू मुझे भेज़ो मुझे घर जाना है मुझे घर जाना मुझे घर जाना है इस तरह से रोना धाना ना करें तो तो बहुत अच्छा लग रहा तो स्टेम में तो मेरा मेरा और एक निजाम भाई था वो दोनों वो दोनों साथ में मिलकर और उनका वो उनका जब पारी आया तो बोले ना कि मेरा कारण है कि मेरा जाने का में पैसे कारण है ना पाइच चलाना मेरा पैसन है मेरा शॉक है और मैं भी बोला यही बात पैसन है और मेरा इस लाइन में तीन-चार साल के एक्स्प्रियंस है यह भी बात बताया है तो तो उससे हम दोनों अटक गए थे यह बात बोलने के बाद हम दोनों अटक गए थे पिर भी हम लोगों को चांस दिया गया तो पूछा गिया दुबारा कि आप क्यूं जाना चाहत क्लाइट पर लास्ट में कुछ समझ में नहीं आया क्या बोलना है किया फ़र्स टाइम ता पहली बारा आए मैंने मजब अपने अप में खुद से मजाक से मैंने बोला अगर मैं सौदी नहीं जाओंगा तो भी मद माइचली माइच चली जाई कि यह मजाक से ही मैं मन में था मगर उनको लगा कि शिर्याद बोला और निजाम भाई भी था वो भी कुछ बोला यह बोलना पड़ता है जिस कारण से उनको थोड़ा तो फिर हम चारों का सलेक्षिन हुआ वहां पर आए ते 50-60 बंदे फोले तो हम चारों का पासपॉर्ट ले लिए यह बीजा के लिए वीजा यह आगए का प्रोसेस के लिए फैसापॉर्ड दूसरे दिन फोन आता है कि आप मैडिकल करा लै। अब का महफ़ा बनेगा मैडिकल कराने जाए अफंडो कमेडिक इतना महगा फूल अ मैंने जब मैं मेडिकल कराया था तो 6600 मतलब 7000 पड़ गिया था आने जाने किराया और खाना पिना जो भी सारा दिन का बरवाद गुए तो वहां हम लोग सुबा गए चार दोस्ता चारों का दो का एक जगा लगा था और एक जुथा उसका बन चुका था है सामया पाल मतलब यह पहले से ट्राइब कर तैंसे हम नोगों से ट्राइबकर कर दो एक तेन मैंने वाइलेट था फिर घंका मेडिकलित था आध़ हम गया हमेरा अखेला पड़ा कौकाता मेक बंगूर बोल कर तो बहु स्जेगा में मैं शक्रेकर मेडिकल सेंटर तो वहां अ तो वहां जाने के बाद बहूत टफ था Kinмет coat की मेडिकल पास होगा नहीं होगा क्या बीमारी उसके कुछ ऐने कुछ डिए टे चीलियो मधु कहाई था लिए ते हाद स्ट था मधो आद हैं अगर कोई तो कोई बीमारी नहीं है तो जो नसा करते हैं तो मेडिकल से दो चार दिन पांच दिन पहले यह सब बंद कर दें और पीते भी है तो बंद कर देंगे तो ज्यादा अच्छा रहेगा मेडिकल में क्योंकि आपका साथ हजार रुपया बरबास हो जाएगा अब मेडिकल कराने तो पहले अगर डॉट है कि मुझे कोई भीमारी है तो आप लोग उसको क्या किज़े ना एक नॉर्मल मेडिकल करा लिजए ना मैं कराया था इसलिए इसलिए मैं भी फिकर तो फिर भी एक टेंसन होता है ना वाई साथ है तो अजया है और जिस कारण से तो तो आप लोग करा लेंगे तो बहतर हो गया तो मधू भी पी सकते हैं डाप पी लेंगे तो ज्यादा अच्छा है कि उससे थोड़ा जो भी धुआ रहता है ना सीने में साफ हो जाता है दो दो तीन तीन दिन पहले से डाप पिना चालू कर देंगा पूर मेडिकल कराया दोस्तों मेडिकल कराने गया तो वहां चेक अप हुआ जैसे की ब्लड एक जगह अंदर में दो तीन चार पाँच कमरा रहता जिसमें किसी में ब्लड चेक होता है किसी में फोटो होता है और वो हम लोग होगा तो वो सब नहीं होता है यूरियन और यह सब नहीं होता है ब्लड और सीना कहीं होता तो वहां से सब कुछ हो गया मेडिकल हो गया मेडिकल में इतना धानली होता है दोस्तों मेडिकल के बाहर वो दलाल लो खड़ा रहता है वो आपका जो सिलिप देग प्छाप के सामने आखे बोले घटि किसके आगा तो गया आपका माच्छी आज़ा और खर्च हो जाया देना नहीं अंदर में ही वह आंदर में डॉक्ट्टर लोगों का जो टीम होता है न ओवा उनका अहल पर होता है आपको पहले जो ये पहले रिकागत को जेब के अंदर र मेडिकल आया जिसमें से मेरा फीट आया तो नजाम भाई का अनफीट आए गई क्योंकि ठंड का समय था तो नजाम भाई में थोड़ा सा हलका सीना का तरफ में यह दिखा रहा तो Um फिर 10-15 दिन का बात बुलाया गिए तो नजाम भाई जो थे 10-15 दिन बाद वह गए कि दवा वखाओ के गए तो उनका भी फेटा आई फिर वहां से हम दोगों को मतलब इसमें 15-20 दिन गुजर चुका था तो प्रोसेस लगता है अब एजट वहां से मेडीकल हो गया है अब एजट वहां से पेद्धों पेमेंट करताएं यह करा capable दोस्तों कभी नहीं देखिए जो कमपणी बुलाता है ना दोस्तों अर्बो खर्बो का यहां पर सेट अप करका रखता है तो लोग इस तरह से नहीं बुलाता है आपका पैसा देंगे आपका पैसा से नहीं बुलाता है आपका जो पैसा होता है यह पैसा एजेंट लोग का जिब में जाता ह हम जो मोटाल आप एंदोग को होता है कॉलाएं के लिए रोम भुक होता है तो आपलोग का पैसा ले कर ही आप गए यह और दीकिन साथ हो गारा किह जो है जो हम के भी तो sap पैसा एक हजार देना या पांच हजार देना इससे ज़्यादा सुरू में नहीं देना जब तक टिकट आपका नहीं हाथ में मिलता है पैसा मत दीजेगा दोस्तों कि अब स्मझे ना बहुत सरा भाइलो गरता है कि पूरा बात बताई एजेंट के नाम बताई अरे हम यह वीडियो बनाकर डाल रहे हैं तो क्या हम अपने पर मुसीवत लेना चाहते हैं कि वीडियो डाल रहे हैं आप लोगो जानकारी दे रहे हैं आप प्रस्नल कमेंट कीजे कमेंट कीजिए प्रस्टनल आईए हम आपको कमेंट में बताएंगे कहा आना है वहां बात कीजिएगा आपको सारा सवाल का जवाब बताया जाएगा और एजेंट को पहचानना इजी है पहचानी है आप लोग देखे सुरूब में जो नहीं आते हैं ना फ्रेसर होते हैं उनको लिए बहुत ही मुस्किल होता है मगर उसके लिए तो विडियो बना रहे है जो तकलीफ हम लोग जहले हो आप लोग ना जहले है आप लोग हर काम ज सारा कुछ online में सर्च करिए सर्च करने में आप लोगों को सारा कुछ बताया जाएगा आपको सब सो करेगा online चेक कीजिए आप फसेंगे नहीं हाँ सौधी में बहुत सारा company जो ऐसा है जिसे यहां third party company होता है third party company जो होता है नया कोई नया चालू होता है तो जिसके कारण से online show नहीं बताएगा online show नहीं करेगा जो third party होता है जिसको supplier बोलते हैं सिरका बोलते हैं तो इन लोगों को नहीं करता है बहुत सारा company show करता है बहुत बड़ी बड़ी company है यहां पर आप लोग सर्च करेंगे जो बड़ी company होगी वह आ जाएगी जो छोटी मोटी नहीं company होगी तो मुस्किल है नहीं भी आ सकती है तो वहां से आप लोग पैसा अपना पैसा खुद बचाए दोस्तों जो भी कोई प्रोसेश चालू मतलब चेक करें और सारा कुछ आपको मालम चलेगा यह वीडियो था हम लोगों का जरनी के बारे में फिर भी बीच बीच में आप लोग कि ऑउक्टूबर नॉसमेंबर दिसंबर इन तीन चार मैना जनवरी जनवरी में हम लोगों टिकट आता है इनतीयार करते हम लोग वह से आय पहलुभ बेंगेंस के लीचा करना ना एंट और ये एजेंट फास थाрिए वहुंक पास हम लोग चालाकी आपने घ्राइटा नोच करना पर आपsy MIKE Mcribe करें से इंट्रेस्टिंग बात कि हम लोग का ढाने से 15-20 पार यह क्या हाथा होता है कि हुआ कि हम लोगों का जो एजेंट काम करा रहा था फोन ने उठाता है तो होन ने उन्यच के जबाब नहीं दे रहा है परेशान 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 क्या करें अल्ला क्या हुआ और हम 40,000 रुपए तक दे चुके थे और भी बंदा कोई 25 दिया था कोई 10 भी दिया था वह चलाग बंदा था जो दस दिया हम लोगों में से अभी वीडियो देखेगा तो आसे तो अब दस दिया था वह भी वह वह फोर्थ पार्डी से था फोर एजेंट से था वह भी डाइरक इंसे नहीं था तो जिसकारण से फोन ने उठा रहा हम लोग क्या करें क्या करें परिसान मेरा दिल बोला ना कि एक बर ओफिस विजिट करना चाहिए तो ओफिस विजिट किये तो मालूम चलता है कि एजेंट के ओफिस में सील लग गया पुलीस ने सील कर दिया है दो दिन पहले है कि अब सील लग गया मेरा तो वहां जमीन पाया मतलब क्या बलते हैं पाउं तले जमीन खिसक गया और जितना ओनर था एजेंट और एजेंट के स्टाफ कुछ सब जेल तो पता नहीं चल ला था क्या करें क्या करें समझ में नहीं आ रहे था थोड़ा चला की दिखाते दिखाते पता करते हम चारों आये चारों मिले चारों आपस में आपस में खूब बात है हम लोग यह जो तीन महना था ना दोस्तों हम लोग एक दूसरे से कूब ऐस चले आए यहां अब उसी दोरान बाते करते तो एजेंट जेल चला गया वहाने आया पता करने पता होता करके पिर हम चारों मिलने के बाद मिलने के बाद हम लोग डिसाइड कि क्या करना पैसा तो लगता है फिर उसी दोरान जनवरी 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 25 जनवरी के दोरा हम लोगों को मालूम चला जिसे हम लोग ना डिरेक एजेंट का इंटरनेट से नंबर निकाल के मेंजन यू था मुंबई वाला उसको कॉल करते थे रहे हैं तो वह भी बताते थे ऐसा जैनुएन थो कॉल उठाते थे बोलते थे आपका हो जाएगा क्लाइंट अभी बताया नहीं है यह वो तीन माना काटने में गोजार दिये यह नमबर मिला हम लोग का वाटसब में बताया गया तो जब इन लोग मतलब मेरा जो एजेंट में उनको कॉल किया कि कॉल नहीं उठा रहे हैं से कहल नहीं उठा इसलिग अचानक से फोन आता है कि आप लोग टिकेट होने वाला है कि आप लोग साथ फर्वरी को आप लोगों का टिकेट हो जाएएगा तो काम करें आप लोग अपना एजंट से कनफर्म करवाया है दॉन पर नहें हम लोग बताएंने क्या ऐसा बात है तो दो तीन दिन तक हम लोग छुपा कर रख्या उनका कॉल आना चालू हो गिया कि एजेंट कि अब बात कंफर्म करा है एक फिर उन लोग बोले ना तो तो हम लोग क्या करते करते तो मेरे दिमाग में एक चीज़ है कि उनका यहां एक लेडि सामने बैठती थे टो उनका नंबर मेरे पास था यह चार बंदे में मेरे पास नंबर था अचानक यादा है तो काते नमबर कोज की निकाला किस नाम से पेस्ट किया दा नंबर निकालने के बाद मेसेज किया है कि वह भी मेसेज उठारही नहीं हहां मतलब मैसेज कोई रिपलाई करने काल और सब्सक्राइब कोई से जवाब कि आप बताइए उन से बात किचे हम סब्स्कों सब्सक्राइब को त्यलिक जोर्ब से जूर्ब सब्सक्राइब को अग्या ना थोड़ा हम छला की दिखा सामने वाला जो थी उनसे बोला कि आप लोग का साथ तो ऐसा हिसा हुआ आप लोग एजेंट जो है जेल में तो क्या करें तो भाई मत पुछो खाना पिना खाया नेभू का प्यासा अदम टेंशन में अदम बहुत ज्यादा टेंशन में चालीस हजार रुपया डूप जाता है वहां से पता करते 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 क्वाल कटा में ऐसे यहां आलीपूर जेल में पहुंचे हैं हम लोग नहीं चिंप उर्भ पहुँचा आलीपूर जेल में आट है पुम्हानी आ चरफया और देखा कि वह जो फौन ने उठा रही ती का एसिस्टेंट जो थी दिसेप्शन में बैठने वाली वो लोग पहुंची विए फोन ने उठा रही मेरा फोन हमको देख लिए हमको देखके ना मुझ घुमाली और मैं पहचाना है मगर फिर अचानक से नजर पड़ा यह पहचान गिया मैं तो मैं सामने से गया बोला उसको प्रफोन क्यों ने उठा रहा रहा है तो फिर उससे बहुत सारा भाना करने लगी यह वो वो फिर मैं उसे मिला फिर मैं भी वोला है मैं मिलूंगा एजेंट से अंदर तो भाई पैसा कर दिया इसली जेल के अंदर भी गया है उनसे मिलने के लिए वह फार एंभर के जो चले आया चले आने के बाद फिर यह जो थी बाहर इनसे ही कॉंटेक्ट किया गिया इनके इतुरों क्योंकि यह 40 खा चुकी थी इननों खा चुके थे इनको देना था 40 जो डील इन लोंका होता है असी में हमारा डील फाइनल हुआ था और मिलाज लागे डील लाग का खर्ज बैठा था तो यह जग पूरा खर्ज बैठा था जिस कारण तर फिर हम लोग वहां से आया है टिकेट हाथ में हम लोग टिकेट का यह भेजा गिया डाउनलोड किये डाउनलोड करने के बाद फिर हम लोग चारों मिलके राय किये कि कैसे जाना है मुंबई जाना है तो कॉलकाता से हम लोग कि शालिमार से हम लोग मुंबई कि टिकट मिला थ्री एसी गया उसमें बैट कर हम लोग मुंबई आये मुंबई आये तो सुबह सुबह वहां उतर है सुबह उतरने के बाद हम लोग सबसे पहले ऑपीस ही जाना था मगर हम लोग चले गए हाजी अली दरगा जिसका आप लोग वीडियो देखे भी होंगे नहीं देखे तो जाके देख लिजेगा हाजी अली दरगा गया तो वहीं से सुरू कियते हैं कि अब थोड़ा सा यह सब प्रिसानी हम लोग झेले हैंना तो आस्ते धीरे करके जो मेरा भाय लोग जो नादान है ना समझ है यह वीडियो उनके लिए उन को देखे आप पूरा देखेंगे तो समझ में आएगा कैसे कैसे क्या होता है नहीं समझ में आएगा कमेंट कीजिएगा हम जरूर बताएंगे जब आपको जरूर बताएंगे जो भी पूछना होगा जितना मुझसे हो सकेगा सब्सक्राइब एक वाँ हडिकल में तोड़े इदर भो समंदर पेस गोंपीर सब्सक्राइब अब टिकट appararta कि को, तरह चाहिक त्षिछ में कहiras प्षिए ज़ते हैं कि नुसरेर्ट में फ्री इस तरह से मुस्य साथ तरइक बटैंसा तो पैसे होंआठे दो पैसा का बात आ रहा है कि यहां मोट बहुत सब्सक्राइब सबस्सक्ति के episodes 27ारें पैसा करें 2017-19 बलोग ज्यारा पैसे मागा जा रहा था अ मैं फिर भी हम लोगों नहीं नहीं दिया इने के बाद कि वहां से हम लोग निकले कि निकलने के बाद हम लोग आ गये से ट्रेन पकड़ लोकल इस पहुत परसानी होता है बाई पहला बार आने तो बहुत परिसानी वहां से अंधेरी के लिए ट्रेन पकड़े अंधेरी आने के लिए आपको दो ट्रेन चेंज करना पड़ता है जब मुंबई में नहीं होंगे पहली बार होंगे तो कितना परिसानी होता है अधेरी उतर कर वहां से ओटो लिए ओटो लेगे एरपोट आए एरपोट आने के बाद अपना जो बोर्डिंग हुआ बोर्डिंग होने के बाद इमिग्रेशन होने के बाद हम लोग अंदर गए फ्लाइट में बैठे अग तीन चार दिन से नहीं नोग सोहे नहीं थे इतना दा आ रहा था यतना नीन दा आ रहा था आज जैसे फ्लाइट फुडा एक जटका इस तरह लगा अधम अधम आख बंध आध़ भंध होता है पक्का डुहाई घंटे के बाद जो हम लोग टिकेट में लिखा था अरह 6 गंटे में डिखत रहाई गंटे में और हाई गंटे द सब्सक्राइब दिखाता था अल्हाई वहां से इंडिया से समुंधर के बीच फिर समुंधर के बीच से यहां सौधी आड़ाई पाद गंटा टोटा लगता हम लोगों का लगा था डायरेक्ट था नौन स्टॉप था तो आख खुला था प्लेन इस तरह से फर्स्टाइम था अच्छा लगा था बहुत ज्यादा पास टाइम बाटे था तो आख खुल गया था बागी सब तो सोरा दखो फिर जब खुला तो अच्छा नजा रहा देखे इतना खुब्सूरात व्यू था अल्हम्दुलिल्ला अल्ला का शुकर है बहुत अच्छा लगा था फिर वहां से हम लोग यहां आ घएंचे अब यहां तो उतर गए रियाद एरपोर्ट में रियाद एर पोर्त में उत्रें तो लगबलबո आदा घंटे के बाद कंपणी के बस आया था नेιοए कउम दो संटाइध बंदें बैट मैट से में भेंटा लगा रियास ते हम लोग अब यहां से फिर तीन महना का प्रोसेस अब सुनिए अभी यहां आए यहाने के बाद दो दिन के बादboards कि इसमें 27 बंदों में से सात दिन के अंदर 10,2100 के बागी अंदर बागी सबका बन गयता तो हम दो मेरा साथ दिन के बाद बना इसे बात अब अब लाइसेंस का प्रोसेस चालू है लाइसेंस का प्रोसेस जो था वह वह से कम से कम 2 मेना का था एक पहला मैना तो ऐसी पूरा चला गया दो मैना और लाइसेंस के लिए अब लाइसन के प्रोसेस में क्या है ना इनका लाइसेंस में अपांड़मेंट जो है ना वो जल्दी बुक नहीं नहीं होता है कि इसी के लिए एक बंदा का तो अभी तक आज तक वीडियो बना रहे हैं आज तक नहीं बना अपार्टमेंट मिल नहीं रहा था बहुत मुस्किल होता है तो खैर एक जटके में कुछ बंदों का बना 20-22 बंदों का बना फिर उसके बाद मेरा भी पारी आया तो मेरा जो कर ऐसे पाइक पर उसके बाद प्रोसेस चाल कर खे़ुए वहां तो पैसा जमा करो अफारंबर अचके मेरा फिर वहां ऊंदों से एक नमबर में आट बीनबर कंटर उसके बाद वहां से बहँए गारा चला कर दिखांग गारी चलाने इजी है श्क्रम नहीं है एक देम इसी आप लोग कोई भी आएंगे तो बाइक चलाना एकदम इजी है तो सब गियर आगे होता है हलका गाड़ी होता है आप लोग तो इंडिया के अच्छा गाड़ी चला क्या है यहां अभी यहां भी साल पीछे गाड़ी का मामल में बीस-पचीस साल पीछे तो बाइक चलाए डर लग रहा था बहुत इंसन तफाई जीसे आप लोग अभी नहीं है तो आप लोगो तो होता होगा हम लोग इतना अच्छित नहीं थे ना कि कैसे क्या होगा क्या होगा इंडिया में जलाता है यहां इंडिया से ज़्ञाज़ा है मगर आने के बाद सब इ कि चार चक्का जानेने लाई कि फ़ह रास्ता होता है चार चका अराम से चला जाएगा और कुछ निए पहला टेस्ट में तो एर जैसे बना अब हिसाब से आप चले गया यहां से शुरू करना पड़ता है यहां से चलते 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 लाश्ण में आप वहां घुर कर चले आएंगे फिर वहीं जहां से स्टार्ट के तो गाड़ी लगाना है लगा के उतर जाना उतरेंगे जो ओफिसर होगा जो खड़ा आपको एकामा नंबर पुछेगा एकामा नंबर दीजेगा खली बली हो गया फिर वहां जाएंगे तो आपको पुलिस पुलिस बेरिविगेशन कराना पड़ता है फिर आपको आप जैसे के तेस्ट देने के बाद जाएंगे ना आपको केम्पूटर क्लास होगा क्लास चले गया एक-एक खम बताया जएगा नियम कानून कई स propose दिखाएंगे अप देखिएगा फिर एग्जाम आएगा Sex आफ एक्शाम याद कर लीजेगा इस मेंटर पर आप प्रस्टनल मैसेज किएगा तो बता देंगे क्योंकि कुछ गाइडलाइन होता है उसको फॉलो करना जरूरी होता है नहीं तो मुस्किल होगा एक्जाम है पढ़िए लिखिएगा उसमें से एक्जाम बढ़ने के बाद आप अपना जाएंगे कैंपडर का जब आपका एक्जाम चलेगा वहां पास किजिएगा चाली सवावल में से कि साहिद आपको 30 यह सवाल बत्रिस सवाल जवाल सही देना जवाब तो देने के बाद आप पास हो जाएंगे तो फिर फाइनल टेस्ट होगा फाइनल टेस्ट में दोस्तों यहां लगेगा की पांच की छे की दस की पंद्रा की मारेंगे तब स्टार्ट होगा ठीक है वह अब किस्मत कपर आपको कौन दागाड़ी मिला फाइनल टेस्ट में ऐसा होता है तो याद रखिएगा की से स्टार्ट कीजिएगा अच्छा रहेगा और यहां के लोग अच्छे रहते है एक मौका देते हैं अगर फेल नहीं करते हैं मौका देंगे उसके पास कर देंगे तो आप वहां फाइनल टेस्ट दीजिए फिर आपको वहां जाएंगे बस दूसरा दिन आपको यह देदेगा लाइसेंस हाथ में देदेगा हम लोग ऐसी तरह से लगबग लगबग तीन महना लग गया था यहां पर हम लोग लाइसेंस हाथ में मिलते हैं मिलते हैं तीन महने के बाद हम लोग यहां से काम पे चड़े काम पे चड़े तो उसके कुछ दिन बाद लाइसेंस मिलने कर दस पंदरा दिन बीस दिन बाद काम पे चड़े हैं तो अलहम्दुलिल्ला काम क अपने मुल्क भी जाए चानते हैं काम यह बहुत सारा रिक्स वहला काम होता है आशारा बस दोस्तों और बाकी का है मोईडिए में आप लोग वीडियो के मत्यम से मिल्टे रहेगा बहुता बस आप लोग दोग जो वीडियो को प्यार द लाइक कीजिए कमेंड कीजिए दोस्तों में सेयर कीजिए नए लोग जो आने चाहते हैं उनको सेयर कीजिए कि कुछ मेरे वीडियो से मोटिवेट होंगा इंशाल्ला तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अस्सलाम अलेकुंग